आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ परफेक्ट फालूदा सेव की रेसिपी कि आप घर पर परफेक्ट मार्केट जैसे फालूदा सेव कैसे बनाकर तैयार कर सकते हैं, बहुत ही इजी वे में और बगैर किसी झंझट के। तो यहाँ पर सिर्फ मैंने एक कटोरी अरारोट लिया है, जिसे आप कॉर्नफ्लोर कहते हैं या कॉर्न स्टार्च भी कहते हैं बहुत से लोग। तो इसे क्या करना है, आपने एक कटोरी भर कर लेना है और साथ ही इसी पैन के अंदर दो कटोरी पानी ऐड कर देना है। मैंने कटोरी से मेजरमेंट इसलिए किया है क्योंकि काफ़ी लोगों के पास मेजरिंग कप नहीं होता, तो आप कोई भी अपने घर की कटोरी ले लें और उससे नाप लें। और फिर आपने क्या करना है, इसको अच्छे से घोल लेना है। इसके अंदर कोई भी गुठली वगैरह नहीं रहनी चाहिए, बिल्कुल लम्प फ्री एक घोल बनाकर तैयार कर लें। अब साथ ही में आपने एक तैयारी और करनी है, आपने लेना है एक बर्फ़ का भरा हुआ कटोरा, उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे, ये देखिए इस तरीके से, और इसको वापस से फ्रिज में रख देंगे। जब हमें इसकी ज़रूरत होगी हम इसे निकाल लेंगे। तो अब मैंने इस पैन को ना गैस पर रख दिया है और गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम टू लो है और इसे कंटिन्यू आपने चलाते रहना, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, वरना ये नीचे से लग जाएगा। और थोड़ी देर में आप देखेंगे कि ये घोल है ना धीरे धीरे गाढ़ा होने लगेगा और काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। इस तरीके से आप देख सकते हैं, मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी बराबर दिखा रही हूँ। धीरे धीरे इसकी कंसिस्टेंसी चेंज होने लगती है और इसका कलर वाइट से ट्रांसपेरेंट होने लगता है। तो आपने इसको छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, कंटिन्यू आपने चलाते रहना है इस तरीके से, और इसके अंदर कोई भी लंप वगैरह ना रहे तो आप इसको अच्छे से मिक्स करते रहिए और चलाते रहिए। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दीजिए ताकि आपके जो ये अरारोट हमने यूज़ किया इसका कच्चापन निकल जाए और ये अच्छे से पक भी जाए। ये देखिए इस तरीके से आप घर पर ना बहुत अच्छे से फालूदा सेव बनाकर रेडी कर सकते हैं। जब आपके घर में गेस्ट आए ना तो अब आपको जब आपको सर्व करना हो तब आप सर्व कर सकते हैं। ये देखिए अब आपने क्या करना है, ये स्टेप जो मैं बता रही हूँ आपको नहीं, आपने बहुत जल्दी करना है। तो मैंने ना यहाँ पर एक पाइपिंग बैग को ना ग्लास में फ़िक्स कर लिया है और उसके बाद जो हमने ये मिश्रण बनाया था ना उसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। अगर ये ठंडा हो गया ना तो इसके फालूदा से बिल्कुल भी नहीं बन पाएंगे। तो आपके पास अगर ये पाइपिंग बैग नहीं है तो आप कोई प्लास्टिक की बॉटल ले सकते हैं, उसमें होल्स कर सकते हैं, या फिर नमक वगैरह की थैली होती है या दूध का पैकेट होता है, उसको पहले ही अच्छे से वॉश करके रखें और फिर आपने उसको यूज़ करना है। तो ये देखिए अभी ना ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है, तो मैंने इसको ऊपर से ना कपड़े की मदद से पकड़ा हुआ है। अब मैं आपको दिखाती हूँ, आप देख सकते हैं, देखिए बिल्कुल ट्रांसपेरेंट टाइप के ना नूडल्स बनकर तैयार हो रही हैं। देखिए अभी आपको दिख नहीं रहे होंगे, जैसे जैसे इनको टाइम होगा ना ये ऊपर अपने आप ही दिखने लगेंगे। मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। देखिए आपने बस कंटिन्यू आपने क्या करना है, नूडल्स निकालते रहने हैं और जैसे जैसे इनको एक से दो मिनट होगा ना ये ऊपर आपको सफ़ेद सफ़ेद दिखने लगेंगे। अब ये देखिए मैं इस पाइपिंग बैग में सबको निकाल कर दिखा रही हूँ और इतने परफेक्ट नूडल बनकर तैयार होते हैं। नूडल कह लीजिए, फालूदा सेव कह लीजिए, और बहुत ही जल्दी और करने में मज़ा भी आता है। तो इस तरीके से आप बनाकर तैयार कर लीजिए। जब आपके घर पर गेस्ट आएँ तो आप ये सब चीज़ें तैयार रखें और खाने के बाद ना ठंडा ठंडा फालूदा आप उनको जब सर्व करेंगे तो मज़ा ही आ जाएगा। ये देखिए कितने परफेक्ट बनकर तैयार हुए हैं। तो आपने ना आधे घंटे तक इनको ऐसे ठंडे पानी में छोड़े रखना है, फिर आपने इनको निकालना है। तो आप इन फालूदा सेव के साथ कोई भी फालूदा बनाकर तैयार कर सकते हैं, जैसे मैंगो फालूदा, स्ट्रॉबेरी फालूदा। तो मैंने ना यहाँ पर मैंगो फालूदा बनाकर तैयार किया था।
डिटेल वीडियो मैंगो फालूदा की मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगी। अगर आपको मेरी ये फालूदा सेव की वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी ना तो फ्रेंड्स प्लीज़ प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर बिल्कुल मत जाना।